आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न जस्ता, जस्ता बोले तो जिंक, ठीक है, क्या? जिंक, ठीक, जिसका प्रतीक Zn है, कैपिटल Z स्मॉल एन। कह रहा है जस्ता H2SO4 यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल H2SO4 से प्रतिक्रिया करता है, ठीक है। तब देखिए यहाँ पर क्या बनता है, तब यहाँ पर ZnSO4 बनता है, जिंक सल्फेट और हाइड्रोजन गैस प्राप्त होती है। तो हाइड्रोजन गैस इसी अभिक्रिया से प्राप्त होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है कि जिंक SO4 से जुड़ गया और हाइड्रोजन को निकाल दिया जिंक ने। कह रहा मगर कॉपर प्रतिक्रिया नहीं करता है, क्यों? अगर कॉपर H2SO4 के संपर्क में आता है तो ये क्रिया नहीं होती, ऐसा क्यों होता है, ठीक है। तो एक मैं पॉइंट लिख रहा हूँ, उसको बहुत ध्यान से आप समझिएगा। विद्युत रासायनिक श्रेणी में जो तत्व ऊपर रहता है वो अपने से नीचे वाले तत्व को विस्थापित कर देता है। ऐसा क्यों होता है, विस्थापित क्यों कर देता है? क्योंकि ऊपर वाला तत्व ज्यादा क्रियाशील होता है, ज्यादा सक्रिय होता है, ठीक है। तो कॉपर जो है वो विद्युत रासायनिक श्रेणी में हाइड्रोजन के ऊपर जो आता है, हाइड्रोजन काफी ऊपर हमारा जिंक आता है, लेकिन हाइड्रोजन जस्ट नीचे कॉपर आता है। तो हाइड्रोजन क्या करेगा, कॉपर को खुद विस्थापित कर देगा और जिंक हाइड्रोजन का विस्थापित कर देगा, लेकिन हाइड्रोजन में इतना पावर नहीं कि जिंक को विस्थापित कर दे, क्योंकि विद्युत रासायनिक श्रेणी में हाइड्रोजन नीचे आ रहा है, लेकिन कॉपर को हाइड्रोजन विस्थापित कर देगा, लेकिन कॉपर हाइड्रोजन को विस्थापित नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पर देखता है, यहाँ पर जब आता है, देखिए इस जगह आता है जिंक, देखता कहता है भैया हाइड्रोजन से कि हम विद्युत रासायनिक श्रेणी में तुमसे ऊपर है, तुम हटो, और तुरंत सल्फेट आयन के साथ जुड़ के जिंक सल्फेट बना लेता है, ठीक है। और यहाँ क्या होता है, यहाँ कॉपर देखता है हाइड्रोजन को, अरे भैया हाइड्रोजन है, हम कैसे क्रिया करेंगे, हाइड्रोजन ज्यादा क्रियाशील है हमसे विद्युत रासायनिक श्रेणी के अनुसार, ठीक है, समझ गए। तो इसलिए कॉपर प्रतिक्रिया नहीं करता है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।